Welcome back, I am dharmendrasir from DS Institute Dr. Mukherjee Nagar Delhi. मेरे प्यारे दोस्त, आज मैं आपको आईएएस के बारे में कुछ बात करना चाहूँगा। आज हमारे बीच हैं सैयद रियाज जी, ये डीएसएल के बारे में आपको बताएंगे आईएएस की तैयारी कैसे करें। आप बेसिकली हम लोग भटके हुए रहते हैं, एक तैयारी प्रॉपर नहीं कर पाते, तो इनका सिलेक्शन 2018 में ही इसी बार हुआ है और आप सिलेक्टेड हैं रियाज जी। तो मैं सबसे पहले इनका वेलकम करता हूं डीएसएल की तरफ से। अब आप इन्हीं से जानेंगे कि आईएएस की तैयारी कैसे करें, आप कैसे प्रॉपर आईएएस बने। आज आपको बताएंगे रियाज जी कि आखिर कैसे आप बन सकते हैं, English आपको कैसे हेल्प करेगा आईएएस बनने के लिए, और आप कैसे किस सब्जेक्ट का चुनाव करें और कैसे पढ़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए। आप आइए जानते हैं रियाज जी से।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम रियाज, रियाज अहमद सैयद। मैं इस साल सिविल सर्विसेज 2018 में 261 रैंक पाया हूँ। तो धर्मेंद्र सर से डीएसएल की मेरी, अ, जानकारी ऐसी है क्या, जब, अ, मैं U-, upsc civil services mains का English में अपने आंसर राइटिंग करता था, उस वक्त मुझे स्टेटमेंट फॉर्मेशन में और कुछ चीज़ों में दिक्कत आती है English रिलेटेड, जबकि मेरा, अ, एजुकेशन मराठी से हुआ था। तो एजुकेशन, अ, इसमें जब upsc के इस मेंस के आंसर राइटिंग में English में दिक्कत आती थी, उस वक्त मैं धर्मेंद्र सर से मिला और सर ने मुझे स्टेटमेंट फॉर्मेशन में जो हेल्प की है मुझे वो काफ़ी इफेक्टिव लगी। उसके वजह से मैं अपना प्रेजेंटेशन के साथ में English का जो आंसर राइटिंग है वो इम्प्रूव कर पाया और 2018 में वो कहीं ना कहीं जाके मुझे, अ, एक बैरियर जो था, अ, क्या मेरा मेंस क्वालिफाई नहीं हो रहा था, वो बैरियर क्रॉस करके मैं इस साल सिलेक्शन पाया हूँ। मैं आपसे ये डिस्कस करना चाहता हूँ क्या आप, अ, सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कैसे करें। बेसिकली तीन अलग-अलग, अ, ये होता एग्जामिनेशन होती है, एक प्रीलिम्स होती है, मेंस होती है, अ, इंटरव्यू होती है। बहुत सारे, अ, अलग-अलग प्रिपरेशन करते हैं, बट मैं ये कहूँगा कि आपको जब प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू का जो प्रिपरेशन करना होगा वो आप इंटीग्रेटेड वे में करिए। मैंने जैसे एफ एच ओ स्ट्रैटेजी बनाई थी, प्रीलिम्स के लिए फैक्चुअल मैं डाटा और फैक्चुअल प्रिपरेशन करता था, मेंस के लिए मैं जो चीज़ें पढ़ता था वो होलिस्टिकली, अ, उसको डील करता था, और इंटरव्यू के लिए जब मैंने प्रिपरेशन किया था तो मैंने हर, अ, मेजर मेजर टॉपिक्स पे अपना ओपिनियन क्रिएट कर लिया था, तो मैं उसको ऐसे एफ एच ओ स्ट्रेटेजी कहता था। बट मैंने जो प्रिपरेशन की वो अलग-अलग डि-, अ, डिस्क्रीट वे में नहीं की थी, उसको इंटीग्रेटेड करके मैंने एक प्रिपरेशन की। मैं जो अपने, अ, स्टैंडर्ड बुक लिस्ट है वो तो आपको इंटरनेट से कहीं पे भी अवेलेबल हो जाएंगे, बट मैं उसमें वैल्यू एडिशन ये करूँगा कि आप फोकस से डेली न्यूज़पेपर का रीडिंग कीजिए, जैसे कि स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर होता है the Hindu, the Indian Express, इससे आपकी English राइटिंग भी इंप्रूव होगी। जैसे मुझे सर ने भी ये सजेस्ट किया था कि आप डेली न्यूज़पेपर, अ, रीड करने के बाद अगर उसके सेंटेंसेस है उसमें डिक्शनरी का भी यूज़ कीजिए और इस वजह से आपकी वोकेबलरी भी इंप्रूव होगी और आपकी आंसर राइटिंग भी इंप्रूव होगी। तो डेली आंसर डेली आप न्यूज़पेपर पढ़िए। आंसर राइटिंग के लिए मेंस का जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, जो जीएस का पार्ट होता है, जिसमें आपको हज़ार मार्क्स ओवरऑल इसमें साढ़े सत्रह सौ में से हज़ार जीएस पे ये होता है, तो उसमें आपको आंसर राइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसलिए आप उसमें प्रेजेंटेशन जीएस मेंस के आंसर राइटिंग में आप प्रेजेंटेशन कैसे इंप्रूव करोगे, क्योंकि 70 परसेंट आपका जो रोल होता है वो कंटेंट का होता है, जो सिमिलर सब जितने भी एस्पिरेंट्स मेंस लिख रहे होते हैं, नियर अबाउट उनका 80 परसेंट जो स्टैंडर्ड बुक लिस्ट होती है वो कॉमन होती है। कई आप उसको इम्पैक्ट आपका चेंज कर सकते हो, कई आपका मार्क्स इंप्रूव कर सकते हो आपके प्रेजेंटेशन में। थर्टी परसेंट रोल जो आज के आज के दौर में चल रहा है upsc का, वो प्रेजेंटेशन पे होता है। प्रीलिम्स के लिए अभी जो प्रीलिम्स जो देने वाले हैं बच्चे, उनके लिए मैं खास करके ये कहूँगा कि आप इस वक्त पे कोई नई चीज़ मत पढ़िए, न्यूज़पेपर पढ़ना आप छोड़ दीजिए, जो रेगुलरली आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो वो पढ़ना छोड़ दीजिए। इस वक्त बस आप एनसीईआरटी पे रिवाइज़ कीजिए। हर किसी के दिल में ये डर होता है कि इस बार मेरा आ, कहीं ना कहीं प्रिपरेशन अच्छा नहीं हुआ है आ, या मैं इस बार अटेम्प्ट दूँ या नहीं, ये क्वेश्चन आपके दिल में ज़रूर दिमाग में ये चल रहा होगा। इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि आप अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखिए। इस वक्त बस रिवाइज़ कीजिए, जो रिवीजन होगा उसमें आपको कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा और यही कॉन्फिडेंस आपको upsc का प्रीलिम्स क्वालिफाई करेगा कराएगा। आपको 160 मार्क्स प्रीलिम्स में नहीं लाना है, आपको बस क्वालिफाई करना है। आप इतना ध्यान में रखिए, क्वालिफाई कीजिए और जैसे ही क्वालिफाई होगा दो तीन दिन का ब्रेक लीजिए, फिर से मेंस का प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए। जब मेंस का प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे तो स्टार्टिंग से आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है। कई एक टेस्ट सीरीज़ लगा लीजिए, टेस्ट सीरीज की आंसर राइटिंग इवेल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आपकी गलतियाँ कहाँ हो रही है आप वो देख लीजिए और उस तरीके से आपके नेक्स्ट टेस्ट में वो गलतियाँ दोबारा ना हो, वहाँ पे आपका इंप्रूवमेंट हो। ऐसे अगर तीन साढ़े तीन महीना आप प्रिपरेशन स्टेज में रहोगे, यही प्रिपरेशन स्टेज में रहोगे तो कहीं ना कहीं जाके आपका मेंस की मार्क्स इंप्रूव हो गए और वही upsc के फाइनल जो मेंस की एग्जामिनेशन होगी वो आपको वहाँ पे हेल्प करेगा। इंटरव्यू में मैं ये कहूँगा कि अगर इंग्लिश मीडियम से आप इंटरव्यू दे रहे हो तो dharmendrasir आपको वहाँ पे अच्छे से गाइड कर सकते हैं। और ओपिनियन बेस आप न्यूज़पेपर की जब भी पढ़ाई करोगे तो ओपिनियन बेस पढ़ाई करना इंटरव्यू के लिए। हर मेजर टॉपिक पे आपका एक ओपिनियन क्रिएट होना चाहिए और वो ओपिनियन आपका बैलेंस होना चाहिए, ना कि एक्सट्रीम व्यूज़ होना चाहिए। आइदर डायरेक्शन में एक्सट्रीम व्यूज़ नहीं होना चाहिए, एक बैलेंस अप्रोच होना चाहिए, गवर्नमेंट के लाइन पे अप्रोच होना चाहिए। बस आज के लिए इतना ही काफ़ी है।
आपने देखा कैसे तैयारी करते हैं और किस तरह से आप आगे बढ़ोगे। अगर आपको 2 जून का पेपर देना है तो आप माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके आप किसी भी तरह से आप न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ना छोड़ दें अभी, और आप जो आपने पढ़ा है बस उसी को रिवाइज करते रहें और आने वाले समय में आप भी आईएएस बनेंगे और आपका भी रैंक कोई ना कोई होने वाला है और आप प्रॉपर आईएएस बनेंगे। बस एक बार तरीके से लगने की ज़रूरत है। ठीक है बच्चे, फिर से मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Thank you.